ओम नमः शिवाय। आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कर्क राशि के बारे में। 21 फरवरी से लेकर 23 फरवरी तक का समय आपके लिए कैसा रहने वाला है। दोस्तों, हमारा राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। यह समय फाल्गुन मास के कृष्ण पक्ष का समय है और कर्क राशि वालों के लिए बेहद खास और शानदार है। चलिए शुरुआत करते हैं 21 तारीख शुक्रवार से। 21 तारीख शुक्रवार को त्रयोदशी तिथि रहेगी, श्रवण नक्षत्र होगा, चंद्रमा मकर राशि से गोचर करेंगे, चंद्रमा का ही नक्षत्र इस दिन रहने वाला है। कर्क राशि वालों, बहुत बड़ी मात्रा में धन लाभ और कामयाबी इस दिन आपको मिलने वाली है। यह समय व्यापार कारोबार में बड़े मुनाफे का है। इस दिन आपकी डेली इनकम बढ़ेगी, नए काम की शुरुआत हो सकती है और इस दिन किया गया निवेश आपको लाभ दिलाएगा। यह समय आपको फेमस बना सकता है। सामाजिक स्तर पर आपका दायरा बढ़ेगा और बड़े-बड़े लोगों से आपके अच्छे संबंध कायम होंगे। शुक्रवार के दिन वैवाहिक जीवन खुशहाल रहेगा। आपके लाइफ पार्टनर की तरक्की इस दिन हो सकती है। इस दिन घर परिवार में सुख शांति बनी रहेगी, सेहत आपकी अच्छी रहेगी और मन बहुत प्रसन्न रहेगा। इस दिन लव लाइफ बहुत खास रहने वाली है और एक दूसरे के साथ समय बिताने के मौके आपको मिलने वाले हैं। विद्यार्थियों की कंसंट्रेशन बहुत अच्छी रहेगी। शिक्षा के क्षेत्र में आप आगे बढ़ेंगे। यह समय आपको अचानक से गुप्त धन तक दिलवा सकता है। बहुत ही शुभ और भाग्यशाली समय आपके लिए बना हुआ है। हर काम में सफलता का योग है। कार्यस्थल पर आपका मन भी लगा रहेगा और मन आपका प्रसन्न रहेगा। बात करें 22 तारीख शनिवार की, इस दिन चतुर्दशी तिथि रहेगी। धनिष्ठा नक्षत्र होगा, चंद्रमा मकर राशि से गोचर करेंगे। मंगल का नक्षत्र इस दिन रहने वाला है। कर्क राशि वालों, यह समय करियर में आने वाली मुश्किलों को समाप्त करेगा। मुकदमेबाजी में, लड़ाई झगड़े में आपकी जीत हो सकती है। सरकारी कामों में सफलता का योग इस दिन बनने वाला है। अपने पिताजी से आपको लाभ की प्राप्ति होगी। इसके अतिरिक्त अचानक से शेयर्स में सट्टे लॉटरी में प्रॉफिट हो सकता है। लॉटरी आपकी लग सकती है। बहुत बड़ी मात्रा में धन लाभ और सफलता इस दिन आपको मिलेगी। संतान सुख की प्राप्ति होगी, पुत्र सुख की प्राप्ति तक हो सकती है। लव लाइफ इस दिन खुशहाल रहेगी, वैवाहिक जीवन में खुशियां भरी रहेंगी और चारों तरफ खुशियां ही खुशियां दिखाई देंगी। इन्वेस्टमेंट के मामलों में आप लक्की साबित होंगे और किए गए निवेश से बड़ा लाभ होगा। यह समय आपके लिए बहुत खास है। बात करें 23 तारीख रविवार की, इस दिन अमावस्या तिथि रहेगी। दिन में धनिष्ठा नक्षत्र, दोपहर बाद शतभिषा नक्षत्र होगा। चंद्रमा कुंभ राशि से गोचर करेंगे। दिन में मंगल का नक्षत्र और सायंकाल में राहु का नक्षत्र रहेगा।
दिन की शुरुआत आपके लिए बहुत बेहतर होगी और यह समय पूजा पाठ, धर्म, आध्यात्म में आपकी रुचि बढ़ेगी। इस दिन गुप्त विद्याओं में आपकी विशेष रुचि रह सकती है और धार्मिक यात्राओं का योग बन सकता है। दिन में सितारा बुलंद रहेगा, लेकिन शाम के समय में बोलचाल में सावधानी रखनी होगी। आपकी कंसंट्रेशन खराब ना हो, इस बात का ख्याल रखें और अपने कामों की तरफ पूरी तरह फोकस्ड रहें। शाम के समय में रिस्क लेने से आपको बचना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और सच्चे मन से ओम नमः शिवाय जरूर लिखें।